तफा है शजर अम्रू यहां आज मेरे पास बहुत सारे काम हैं अपने लिए एक ड्रेस भी खरीदना है मुझे अगर जैनब की पास चलना है तो अभी चलते हैं यल्दिस क्या बच्चों को भी ले चलने अपने साथ ताकि हम पे घुसाना कर सके वैसे बहुत अच्छा ख्याल है आपका बच्चों चलो खाला के पास चलो तुम लगों की खाला से मिलने चलते हैं सब है न यल्दिस सो रुके दौान की कॉल है वो तुम्हारा पीछा नहीं चोड़ेगा कभी हां कहो दौान यल्दिस मैं आज अपनी बेटी से मिलना चाहता है अभी तो मुम्के नहीं क्योंके वो अपनी आउंटी से मिलने जा रही है अगर उससे मिलना है तो दुपहर में आके मिल सकते हो उसस आउंटी कहा है उसकी जाहिर सी बात है उसकी शादी हो गई है तो वो एंगन के साथ होगी अब हमेशा तो यहां नहीं रह सकती थी ना वो वैसे तुमने मुझ पर नहीं आलिया पर यकीन किया था और करो यकीन उस पर ठीक है जब वो आ जाए तो पता ते रहा मैं लेने आ इस पर हमारी बहस हो चुकी है मेरी बेटी उस घर में नहीं जाएगी हाँ ठीक है मैं चानता हूँ कि मैं उसे सिर्फ बाहर से देख सकता हूँ तो क्या मैं घर आ सकता हूँ उसे लिए नहीं मैं एजासत देती हूँ अब रखती हूँ फोन बाई याद दोती है गुड मॉर गुड मॉनिंग, तुम्हारी तबियत कैसी है अब? अब काफी बहतर है, मैं किसी भी बात का गम एक दिन से जादा नहीं मना सकती, तो इसलिए अब ठीक हूँ मैं. जैनब एंगिन के घर जा चुकी है? जानती हूँ, हांदान ने बता दिया था. इसका मतलब ये शादी दिखावे की नहीं थी. इससे क्या फर्क पड़ता है दुआन? ये भी जरूर यिल्दिस का कोई प्लैन है. हम ऐसी आउरत के बारे में बात ही क्यों कर रहे हैं, जिसने कल तुम्हारी बीवी के साथ इतना बड़ा खेल खेला था. इसलिए मैं तुमसे गुजारिश करती हूँ के एंगन की और जैनब की शादी को इस खर में दुबारा से ना दोहराया जाए. ठीक है दुआन? एसकी? जी आल्या साइबा. नाश्ता कब तक रेडी हो जाएगा? बस अभी लगा देती हूँ मैं. लेकिन यार अभी हमें एक अच्छा सा बंदा ढूनना बाकी है, उसका क्या करना है? आमिर, पडोसियों की घर से जरा दूर रहो, कहीं मुश्किल में ना जाओ. हाँ, सही कह रहो तुम बिल्कुल. तुम्हें पता है आमिर, मुझे एक बात समझ में नहीं आती. इन औरतों को ऐसे मर्द क्यों पसंद आते हैं, जो मीठा ना काते हूं? मैं तो रह ही नहीं सकता, मीठा काए बगर बिल्कुल. जो ही तो, मेरे भाई वो मर्द ही किया है, जो चीनी और मिठा ही ना काए. कोई भी मर्द सिर्फ सबजियों पे गुजारा थोड़ी कर सकता है. और फिर कहते हैं कि मर्द हुसन परस्त होते हैं, और जैसे ये खुद नहीं होती हैं ना? सही कहा, सब एक जैसे ही तो होते हैं. हाई! मेरे भाईयों किसम से बहुत याद करता हो तुम्हें, क्या हाल है, सब ठीक ठाक? हाँ, हेलो, ठीक. कैसे हो, कुमर? मैं ठीक हूँ, तुम लोगों को क्या हुआ है? कुमर सहाब, ये बात तुम्हें ज्यादा बेतर पता होनी चाहिए. कुमर सहाब, तुम लोगों का ये रवया मुझे समझ नहीं आ रहा, साफ साफ को क्या कहना है? तुम हमारे दुश्मन के साथ हो मेरे भाई. ये बात मैं भी कह सकता हूँ, लेकिन नहीं, मैंने तुम लोगों के साथ अपना रवया नहीं बदला. तुम जाओ भाई कॉमल के साथ घूमो फिरो, कॉमल है ना सबसे बैतरीन दोस्त तुमारी, और हाँ अब हर बात राज में ही रखना, और मुझ से किसी भी किसम की मदद मत मांगना. आमिर ये तुम कैसी बाते कर रहे हैं, मैं भला तुम से कोई बात क्यों चुपाऊंगा? ये तो तुम ज्यादा बैतर जानते होगे, मेरे पुराने दोस्त? पुराना दोस्त? आमिर पुराना दोस्त कभी दुश्मन नहीं हो सकता. साफ साफ बताओ क्या बात है, मजीद मत उल्जाओ मुझे. तो फिर बात सुनो मेरी, तुम ज्यादा अंजा ना बनो तो बहतर रहेगा तुम्हारे लिए. तुम्हारे और कोमल के दर्मियान जरूर कुछ चलना है जो तुम मुझे चुपा रहे हो. मैंने आज तक तुमसे कोई बात नहीं चुपाई है. अगर आज के बाद मुझे कोई अपनों के साथ भी ऐसा करता होगा क्या? मुझे लगा तुम इसकी साइड नहीं लोगे, बलके मेरी बात को समझोगे. लेके नहीं, तुम भी मुझे गलत ही समझ रहे हो. नहीं, मैं हमेशा सच का साथ दे तुम कुवर मेरे भाई. इसमें अहरान होने की आखिर क्या ब मेरी प्यारी बेटी जैनब कहां है? वो यहां है, देखो कौन आया तुम से मिलने. अरे, देखो तो यह कौन आया है? आजो मेरे बच्चे. हाँ, आजो, हाले चान. यल्दिसू, तुम्हें बहुत याद कर रही थी, खाला. चलो, खाला के पास जाओ. यल्दिसू, खुशा है, कह दे? जिसे जो कहना है, कह सकता है, कोई पाबंदी नहीं है. ऐसा कुछ नहीं है, जैनू. हम लोग तुम्हें बहुत याद कर रहे थे. सच में बहुत याद किया हम लोगोंने. तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी बहुत कमी मैसूस हुई. कितना याद किया है, मु मौझूद हैं तो मैं तुम सबसे कुछ कहना चाहती हूँ बहुत जादा शर्मिंदा हूँ मैं मुझे तुम लोगों से पूछे बगएर वो कदम नहीं उठाना चाहिए था अरे आपको शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है क्यों जैनब बिल्कुल सही कहा अरे आप लोग खड़े क्यों हैं बैठिये ना प्लीज आज़ आज़ो हालिद अरे हालिद जान ताली मारो उससे जल्दी जान चुड़ानी होगी मुझे हानदान साहिबा मैं ये बात कहना तो नहीं चाहता लेकिन शायद इंगन साहब जैनब से महबत करते हैं जमाल खुदा का खौफ करो जरा ऐसा मैं बिल्कुल होने नहीं दूँगी ये खेल तो यल्दस के लिए खेला जा रहता पता नहीं जैनब कहा से बीच में आ गई अब हमें क्या करना होगा मैं उसे इस घर में बिल्कुल नहीं रहने दूँगी मगर ये फैमली बहुत ही बहिस है इन्हें आदत पर चुकी है बेज़त होने की मैं उसे एक दफा जरील करती हूँ तो वो पलट कर बहुत कुछ सुना देती है आपको? हाँ मुझे सोच सकते हो तुम उसे डर भी नहीं लगता खेर मैं उसे देख लूँगी मुझे बहुत जल्द कुछ न कुछ करना पड़ेगा जैसा के? मुझे नहीं पता मैंने सोचा नहीं लिक्ट मैं सोच लूँगी भाई के सामने इनका असली चहरा दिखा कर रहूंगी मैं मगर अभी नहीं वो इस घर में अभी आई है मैं नहीं चाहती के भाई को शक हो जाए मुझ पर तो ठीक है मैं जैनब के बारे में चांद मीन करवा लेता हूँ हो सकता है उसका कोई राज हो जैसे के कर्ज वगएरा अरे जमाल अगर ऐसा हो गया तो कितना अच्छा होगा फिर वो काबू में होगी हमारे ठीक है जमाल मैं बाहर जाकर देखते हूं कि आखिर क्या हो रहा है लगता है शायद यल्दिस और उसकी मां आई है ठीक है फिर मैं ऑफिस जा रहा हूँ ठीक है तुम जाओ मैं भी थोड़ी दिर में आ रही हूँ बिटा ये देखो मैंने इन दोनों को अलग-अलग कर दिया है अब मैं ऐसे यहां रख देती हूँ यहां ठीक रहेगा ना ये कैसे हैं आप सब लोग हांदान हम तो ठीक हैं तुम बताओ खेरियत है एतनी सुबाई सुबा अपनी बेटी से मिलने के लिए आए है मेरा भाई और जैनब अब एक साथ है तो यकीनन आप सब लोग बहुत खुश होंगे बहुत खुश जैनब बहुत खुश खुश किसमत है मेरे ख्याल से तो एंगन ज्यादा खुश किसमत है ये क्या बाते करने लगए हैं आप लोगी अला अला हांदान नंध होने का सबूत दे रही है तो क्या हम लोग खामोश बैठे रहे हैं छोटी छोटी बातों पर तूतु मैमे करना या बहस करना ये हम बड़े लोगों का काम नहीं है हमारा तालग उचे तपके से है नंध और भावी का तालग उचे तपके से नहीं होता हांदान ये ऐसा रिष्टा है जिसमें अक्सर तूतु मैमे हो जाती है मेरा मतलब किसी भी छोटी बात को लेकर नंद और भावी के दर्मियान जगड़ा हो सकता है तुम्हें तो शुकर मनाना चाहिए कि अम्मी ने तुम्हें सास से नहीं मिला दिया सास और बहु के दर्मियान जो जगड़े होते हैं बहुत बड़े होते हैं और नन्द और भावी में तो छोटी मोटी तूटू में में होती रहती है, कोई बड़ी बात नहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग यहां मुझसे मिलने नहीं आये है बलके ये बाते करने आये हैं कि ज्यादा जालिम को है तुम लोग ये सब कुछ सीख कर आयो ना घर से? नहीं बिलकुल भी नहीं, तुम्हें देखकर खुद बखुद ये बाते नहीं बला ही कमाल का मुझाइदा है आपका हाँ बिलकुल ऐसे ही मेरे भाई, तुम मेरे साथ हो या मेरे दुश्मनों के साथ उनके सामने बेज़ती कर रहे हो मेरी हांदान हम लोग मजाग कर रहे हैं, तुम दिल पर क्यों ले रही हो तुम्हारे और तुम्हारी भाई के बाल तो एक जैसे हैं, तुम्हें तो खुश होना चाहिए रिसे एक बात बताओं हांदान नन तो शादी से पहले ही अपनी भावी से हसत करना शुरू कर देती है वो चाहती है कि शादी वाले दिन, वो दुलहन से भी ज़्यादा हसी नजर आए और सब देखकर उसकी तारीफ करें मेरे भाई, सुन रहे हो तुम हांदान माजरेच चाहती हूँ, मैं अब आप लोगों के साथ यहां मजीद गुफ्तगु जारी नहीं रख सकती क्योंकि जिन्दगी में और भी काम जरूरी है मैं कंपनी जाके कुछ फाइदे का काम करूंगी खुदा हाफिस हां, बिल्कुल जाओ, जिन्दगी में पैसा कमाना भी जरूरी है और उसे बाद में हम ही लोग उड़ाएंगे आपका अभी ऑप्रेशन हुआ है, खुद को ठकाने की जरूरत नहीं है हर चीज आइस्ता आइस्ता ठीक होती जाएगे ठीक होने में वक्त लगता है, समझ गया है बहुत शुक्रिया डॉक्टर तो ठीक है फिर अगले महीने आके मुझे चेक अप करवा दी जी ठीक है खुदा हाफिस खुदा हाफिस ओ, डॉक्टर आदिल कैसे हैं सलीम कुछ वक्त होगा आपके पास मेरे कमरे में आज हो, बैटकर बात करते है हाँ, तो अब बताओ क्या बात है सर आपको कैसे पता चला के कोई बात है सलीम मैं तुमें सालों से जानता हूँ लगता है कोई दिल्विल का मामला है क्या गलत कह रहूँ वाँ, क्या बात है चलो शुरू हो जा, मैं सुन रहा हूँ बात यह है के, एजगी के बारे में बताया था ना मैंने हाँ, वो लड़की जिसकी तुमने मदद की थी हाँ, वो ही, जो काफी अच्छी, सीधी-साधी और महरबान भी है उसके भाई से भी मिला हूँ, वो भी काफी अच्छा है तुम दोनों करीब आ रहे हैं, तो अच्छी बात है हाँ, मैं भी बहुत खुश हूँ, और उसके साथ बहुत कुजारना बहुत अच्छा लगता है मुझे शायद उसके जजबात दी मुझे लेकर कुछ ऐसे ही है तो फिर क्या मसला है? असल में मसला तो कुछ भी नहीं हमारी दोस्ती अतनी अच्छी हो चुकी है कि किसी रिष्टे में भी बदल सकती है देर पा तालुकात में धी मेरे अफ़तार से बढ़ना बितर है मेरे भी यहीं खैल है लेकिन बात दरसल कुछ और है एक और और औरत है जिससे मैं पिछले दो माह से मिल रहा हूँ यानि कोई और भी है तुमारी जिंदगी में? नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हमारे दर्मियान कोई जजबाती लगाओ है लेकिन जब मैं एजगी और उसके भाई के साथ था तब उसका मैसेज आया था मुझे जिसने मुझे काफी बेचेन कर दिया और मुझे वहां से उटकर बाहर जाकर बात करना मड़ी तुम खुद को मुझरिम समझ रहे होगे और एजगी और तुम्हारा को ऐसा रिष्टा भी निया और फिर तुम ये भी नहीं जानते कि उसकी जिन्दगी में कोई और भी है के नहीं कभी पूछने की कोशिश की नहीं अब तक तो नहीं मुझे उससे ऐसा सवाल करने की जरूरत ही नहीं पीश आई तो तुम्हारी सूरत यहल भी गदर मुफ्तलिफ नहीं है ये तो फिर सची मुहबत ना हुई सलीम इस तरह तो तुम किसी का दिल तोड़ दोगे मैं किसी कभी दिल तोड़ना नहीं चाहता आप जानते हैं न ये बाद जानता हूँ और तुम भी जानते हो क्या सही है और क्या गलत है मुझे आफिस के लिए देर हो रही है अब मुझे चलना चाहिए आप लोग जहमत मत करें मैं चला जाओंगा हाँ बस मैं भी थोड़ी देर में जाने वाली हूँ क्योंकि दुआन को यल्दिस हूँ से मिलना है न अचाह चलने ठीक है खुदाहफिस खुदाहफिस एंगिन दरवाजे तक छोड़ देती हूँ मैं देख रही हो तुम यल्दिस है अम्मी अभी उसने हमें माफ नहीं किया माफ कर चुकी है उससा भी खत्म हो चुका है हाल जान मेरी बात सुनो जैसे ही तुमारी खाला यहां पर आ जाए उससे कहना कि मिरी नानी का दिल मत तोड़े ठीक है बेटा ठीक है क्या कहोगे उसे बताओ मुझे आंटी मेरी नानी का दिल मत तोड़े शाबाश मेरी जान मेरा आकल मन बेटा शाबाश बराए महरबानी मुझे ऐसे देखना बंद करे अब इतना तो बंदा ही है आखिर उसके घर में रह रही हूँ मै आंटी प्लीज मेरी नानी का दिल मत तोड़े हाले जान को कितनी फिकर है मेरी असर पढ़ता है ना इस पर भी ऐसा ही होता है जब बच्चों के सामने सारी बाते की जाए ये कैसी बाते कर रही है उसे अमी बस रहने दें भी मेरा प्यारा बच्चा आजो मेरे पास जेनू अब नाराज़गी खत्म भी कर दो ना बेटा कम से कम हांदान के सामने हमें एका करना चाहिए तुम्हें यों अकेला नहीं छोड़ सकते यलमास खांदान से है हमारा तालोग और यलमास कभी हार नहीं मानते सही कहां मीन है मैं नाराज नहीं हूँ ठीक है हां अगर घुस्सा खत्म नहीं होगा मेरा ठीक है नाराज़गी तु खत्म की तुमने मेरी प्यारी बेटी बहुत शुक्रिया तुम्हारा मेरी जान मैंने कुछ नहीं किया लेकिन फिर भी तुम्हें प्यार करती हूँ मेरी जुदी गुडिया हाँ लेकिन एक बात है जैसे ही तलाख होगी मैं फ़रान अमेरिका चली जाओंगी बता रही हूँ जैनब अगर अमेरिका ना जाओ तो घर वापस आ जाना ठीक है हाँ ताकि आप लोग अपने मकसद के लिए मुझे अपनी साजिशों में दुबारा से शामिल कर लें तो अब तुम यहीं रुकोगी ऐसा है ना जैनब जो आप सोच रही है ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला अमेरिका कुछ भी नहीं सोच रही है खेर गाड़ी की इंते जम्यों कर लिया तुम कहो अमेर यिलदिस मॉडल के बंदो बस्त हो गया है मैं दस मिनिट में घर पहुंच रही हूँ उस हैंडसंउम आदमी और दोान का सामने जरूर होना चाहिए अच्छा एक बात और है, हमने एक लग्जरी कार भी कराय पे ले लिए है, ताके वो तुम्हें वहाँ बहुत ही शांदार तरीके से ले जा सके मेरे साथ रह रहेकर अखलमंद हो गए हो तुम लोग, बसारी हूं मैं, बाई हाँ छी क्या कहा पिर? तारीफ कर रहे थी हम लोगों की और क्या कहीगी मैंने कहा था ना तुमसे, चलो अब जल्दी से चलके गाड़ी ले आते हैं पिर हाँ चलो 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 ये इसके साथ क्या कर रहा है गुड मॉनिंग किसी को बहुत अच्छे फूल भेजना चाहती हूं मैं जी क्यूं नहीं, किसी मर्द को भेजने है खातून को क्या आप बता सकती है? मर्द को वैसे हमारे पास बना हुआ गुल दस्ता मौझूद है मेरे ख्याल से ये बहुत ही खुबसूरत है बहुत खुबसूरत है ये ठीक है फिर ये दे दे मुझे इसे मुझे हॉस्पिटल भेजना है क्या ये आज पहुँच जाएंगे वहाँ? जी जी बिल्कुल, आप मुझे रूम नुम्बर बताएं ये मुझे डॉक्टर को भेजना है सलीम नाम है उनका क्या कहा आपने? क्या मतलब? मैं समझी नहीं क्या तुम्हारा नाम जनान है नहीं, आमना हूँ मैं तुम्हें क्यों भेजना है? क्या तुम उसकी पेशिंट हो? लेकिन तुम क्यों पूच रही हो ये? क्या मतलब है तुम्हारा? मैं फूल बेचती हूं यहां और मुझे पता होना चाहिए कि मेरे फूल कहां कहां जा रहे हैं और क्यों? तुम्हारे साथ मसला क्या है? नहीं मुझे क्या मसला होगा? वैसे भी फूल, डॉक्टर को नहीं मरीज को भेशते हैं. बेटा, इतनी देर क्यों लग रही है? इस तरह तो डॉक्टर के सामने शर्मिंदिकी होगी. अम्मी मैं आ ही रही थी, बस इस पागल से वास्ता पड़ गया. चलिए हम किसी और दुकान से फूल ले लेते हैं. अरे नहीं, प्लीज, प्लीज, वापिस आएं. मुझे माफ कर दे, मैं आपको ये मुफ्ट में दे दूँगी. अचानक मुझे क्या हो जाता है, समझ नहीं आ रहा. पुर्सुकून हो जाओ, पुर्सुकून हो जाओ. कुवर, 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 कुवर. कुवर, क्या तुम शॉप पर आ सकते हो अभी? काम है. मैं कब से इंतजार कर रहा था यल्दिस सू को तयार कर रही थी इतनी ज्यादा देर नहीं हुई है मुझे देखो बावा की शहजादी आगे सब कुछ इसमें मौझूद है फल भी रख दिये हैं और डाइपर भी मौझूद है ठीक है अई उन लोगों को कभी अकल नहीं आ सकती मौडल की जगा इस पुतले को लाकर बिठा दिया बिला वज़ा मैंने उन लोगों की तारीफ कर दी थी आमिर और सादिक से अभी पूछती हूँ मैं क्या मौडल की जगा यही मिला था तुम लोगों को हाँ यह देखो कॉल आ रही उसकी हाँ कहो यल्दिस आमिर कहा हो तुम मेरी जान भावे क्या हुआ है मेरी बात सुनो मतीन शायद मेरा पीछा कर रहा है उससे मेरा पीछा चुड़ाओ और साहिल के पास मिलो अभी घर के करीब हूँ मैं जल्दी ठीक है हम अभी निकल रहे है अब इसी से काम चलाना होगा मुझे बुरा मत मानना मैं तुम से नहीं कह रही मेरे दोस्त ही बेवकूफ हैं चलो अपना हाथ मेरे कंधे पर रखो अगर कोई पीछा कर रहा है तो उन्हें दिखाई दे कि मैं किसी के साथ हूँ इसका तो हाथ ही निकल आया ओ ये लोग आखर कर क्या रहा है कुछ समझ नहीं आ रहा है चार-चार शोहरों के बाद एक बेजान मॉडल की बारी आ गई है वहारे किसमत कुमर जब उसने मुझसे कहा कि ये फूल सलीम के लिए है तो मेरा खोन खौल गया फिर मैंने उनसे उल्टे सीधे सावलात पूछने शुरू कर दिये इतने में उसकी अम्मी अंदर आई तो मुझे पता चला कि वो उसकी मरीज है कुमर इतना परेशान क्यों हो रही हो समालो खुद को क्या होगे कुमर मुझे सच में नहीं पता आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है मुझे ऐसा लगता है कि हर कोई मुझे से कुछ ना कुछ चुपा रहा है कॉमल सलीम तुमसे क्या चुपाएगा अभी तक तो कुछ ऐसा है ही नहीं यही तो मैं कह रही हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं डरी हुई हूँ, मुझे बस एक खौफ है, लोगों ने मेरे साथ वैसे ही बहुत गलत किया है, मैं नहीं चाहती आगया ऐसा हो। लेकिन कॉमल, जो तुम कर रही है वो भी ठीक नहीं है। तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, मुझे इन सब से खुद निकलना होगा। बिल्कुल, ऐसा ही है। मुझे लगता है, मुझे सुकून की जरूरत है, मुझे खुद का खयाल रखना होगा, शॉपिंग करनी होगी और इस शॉप से निकलना होगा। खिल्दिस बिल्कुल सही क्या रही थी, देखो मतीन पीछा कर रहा है उसका अब देखना में इसके साथ क्या करता हूँ यह तुम यह क्या करे रहे हो भाई हद यह होई क्या शांदार तरीके से तुम दे जान चुड़ाई उससे आज़ो आज़ो तुम लोगों को बताती हूँ मैं, आज़ो आज़ो, जल्दी आज़ो तुम लोगों का ही इंतिजार में आज़ो आज़ो, एहतियाज सिखड़ी तरो यहां, आज़ो करीब आओ इल्दिस, वो जो मतीन है, वो सच में तुम्हारा पीछा कर रहा था अच्छा, वाकई लेकिन फिकर मत करें, पीछा चोड़वा लिया हमने उस वाकई में तुम दोनों जबर्दस्त हो मेरे लिए तुम लोगों को ये बेजान मॉडल में राथा छोड़ूगी नियाच तुम दो अच्छा, अच्छा, क्या कर रही हो, क्या कर रही हो, ये, तुमने तो इसके हाथ पावलक कर दिये हमने इसकी काफी भारी रिकम दिये मजीद हुसा मत दिलाओ मुझे फर्स करो, अगर दुआन इस पुतले को देख लेता तो क्या इज़त रह जाती मेरी, कोई एक काम धंग से नहीं होता अरे, भारो दोने फाद होती है, अब इस बेजान को लेकर कहां घुम हूँ मैं देख उस दर है उसे उनका पीछा क्या था मैंने जो आदमी उनके साथ था, वो असली नहीं लग रहाए मतलब वो आदमी असली नहीं था मुझे तो ऐसा लग रहा था कोई मुझसमा और फिर ऐसा लगा कि जैसे लडाई हो रही हो उन दोनों के दर्मियान और फिर एक गाड़ी दर्मियान में आ गई किस बात पर जगड़ा हो रहा था, मैं कुछ समझा नहीं एक दूसरे को मार रहे हो जैसे और अजीब बात ये कि यल्दिस साहिबा ने उस आदमी का खुस्से में हाथ ही निकाल दिया था मतीन तुम ये क्या कह रहा है हो जानता हूं सब बहुत अजीब बात कर रहा हूँ उसके बाद उनकी गाड़ी ओजल हो गए मेरे सामने से मुझे लग रहा है कि तुम बहुत थक गए हो सुभा शाम काम करते हो तुम आज एक दिन की छुटी करो नीन पूरी करो तुम आज अपनी ठीक है? जैसा आप कहें सार लेकिन वो सब कुछ सच था मतीन, असमत से कहो मुझे से आके मिल ले, तुम्हारी आज चुटी है जै बलकू ठीक है सर आज मेरी बेटी जूला जूलेगी चलो आज़ा, बैठ जाओ यहां बैठ जाओ खूब मज़ा है का आज तो जूले में है अरे, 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 क्या हुआ, क्या हुआ तुम नहीं बैठना चाहती है क्या कोई बात नहीं बाबा है न यहाप आपको जूला नहीं जूला तो हम दूसरे जूले पे चलते हैं न आजा, मेरी शेजादी मैं स्टाइल के साथ आकर गाड़ी में बैठ गे और दुआन की नजरे मुझसे हट नहीं रही थी क्योंकि जलिस हो रहा था मुझसे और जैसे ही मैं अंदर आकर बैठी तो इस मुझसमे को अपने सामने बैठा देखा यू समझ लो जिल्दिस के वो एक पत्थर जैसा इंसान था देखके जल गया होगा हाँ बिल्कुल मैं भी यही कहने वालत है इससे तुम लोग मुझे मजीद हुसा दिला रहे हो बहतर होगा चले जाओ यहां से और मुझसमे को भी साथ ले जाओ अपने फोन बज रहा है मेरा दुआन चुपो जाओ बिल्कुल सही का मेरी जान हलो क्या हुआ कुछ नहीं कुछ नहीं फिकर मत करो क्या रो रही है मेरी बेटी नहीं पर मेरे ख्याल में तुम्हें बहुत ज़्यादा याद कर रही है कहा हूं तुम इस वक्त हम यहीं हैं, घर के नस्दीक वाले पार्क में मैं जानती हूँ, उसे भूक लगी होगी, इसलिए रो रही है तुम बराबर वाले कैफे में पहुंचो, मैं आ रही है ठीक है, ठीक है, तुम फिकर मत करो यह शक्स अपनी बेटी को नहीं संभाल सकता, खुद को बाप कहता है खेर सादिक, तुम अब मेरे साथ चलो और मुझे ड्रॉप कर दो और तुम इस मुझसमे के साथ जाओ और अपना वक्त अच्छा गिजारो इसके साथ पसंदीदा फल बैग में रखे थे, क्या वो खिला दिये थे? हर चीज खिला के देखी मैंने, इसे कुछ नहीं चाहिए पास्ता नहीं खिलाया क्या? पास्ता हाँ मेरी जान, मैं समझ गई हूँ, इसे पास्ता चाहिए था हाँ, इसकी नानी ने पहचान कराईए कि इसे पास्ता पसंद है जान है ये तो बाबा की रोने की जरुवत नहीं है तुम्हें, तुम्हारे बाबा तुम्हारे लिए पूरे पास्ता की फैक्टरी खरी लेंगे अपनी बेटी के लिए तो कुछ भी कर सकता है इससे ये बहुत खुश हो जाएगी दौान हमारी एक तस्वीर तो ले ना, आज मैं बहुत प्यारी लग रही हूँ आ जाओ मेरी जान करीब आ जाओ यहाँ देखो, थुड़ा मुस्करा लो क्या मैं आपकी तस्वीर ले सकता हूँ? हाँ जरूर हाँ बिलकुल थोला सा करीब हो जाए हाँ ठीक है माशला से बहुत अच्छे लग रहे हैं आप लोग अम्मी की जान जरा उधर देखो जी लिजी बहुत शुक्रिया कितनी प्यारी फेमिली है नहीं कभी प्यारी हुआ करती थी तलाक हो गई हमारी और इसने मेरी करीबी दोस्त से शादी भी कर ली है आपका बहुत शुक्रिया ठीक है फिर आप लोग एंजॉय कीजिए ये जिस क्या जरूर थी तुमें कहने की जूट नहीं बोला जो कहा है वो सची कहा है मैंने तो क्या ये बाते तुम हर शक्स को पताती फिर होगी जैसे तुम जानती भी ना हो नहीं उससे मैं जानती हूँ इस कैफे में आती रहती हूँ उससे खलत फैमी हो रही थी मैंने उसकी खलत फैमी दूर कर दी हम एक फैमिली नहीं रहे और वो तुम्हारी बदॉलत ये लो मेरी जान, इसे खाओ शाबर मेरी प्यारी जान आईशा, प्लीज एक काफी पिलादो मुझे मैं बहुत थक चुका हूँ जी मैं अभी लेकर आपी बहुत शुक्रिया भागो मत, भागो मत वो यहां बारिश हो रही है तो इसलिए मैं अंदर जा रहा था आपा आपा कहके मत बुला मुझे तुम क्या हूँ आपा ये तुम मुझे से पूछ रहे हो हाँ जैसे तुम इस बारे में कुछ चानते ही नहीं हो क्या वो तुम सब भूलके तुम्हें इतनारस अपनी घर में रहने दिया था को और की तरह समझा था तुम्हें और आज तुम मेरे एहस्तानों का बदला इस तरह चुका रही हो आमिर अब मुझे समझ आये कि तुम कितने मौका परस्त हो पहले ही एक्तलाफात में तुमने पीट दिखा दी हमें अपा ऐसी कोई बात नहीं है और इसे पीट दिखाना नहीं कहते तो फिर क्या कहते हैं आमिर देखें आपा यिल्दिस मेरी दोस्त है और उसकी वज़ा से ही मैं आप से मिला था तो जब तुम बे घर थे, उस वक्त तुम्हें यिल्दिस के घर पना लेनी चाहिए थी ना? जान पहचान किसकी वज़ा से हुई थी, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता. तुम एहसान फरामोश हो, और इंतहाई नाशुक्रे इंसान भी. अरे, आपा जगड़ा यिल्दिस और आपका है, और इसी वज़ा से मैं और कुवर भी कुसूर वा रहे हैं. कितने अफसोस की बात है, अगर कुवर आपका साथ दे रहा है, तो इसी तरह से यिल्दिस का साथ दे रहा हूँ है. ये तो फित्री सी बात है. क्यूंके कुवर मेरा सगा भाई है, भाई, खोन का रिष्टा है हम दोनों का, क्या सगी बेहन है तुम्हारी जिल्दिस, हाँ? मतलब हम बहन भाईों की तरह ही है? अगर ऐसा ही है ना आमिर, तो अपनी उस चहीती बहन को खबरदार कर दो के मुझसे उलचने की कोशिश मत करे, अगर दोबारा उसने मेरे साथ ऐसा कुछ करने की कोशिश की तो बहुत बुरा होगा उसके साथ आपा मुझे गलत मत समझेगा लेकिन दुआन से आपने ही शादी की एक लाफ सोहर बोलने की ज़रूरत नहीं, तुम सब के लिए यही अच्छा होगा कि दूर रहो मुझसे हाँ बिल्कुल आपा हम मैं ऐसा ही करें फिर से मुझ खोला तुमने अपना देखो तो जड़ा हर वक्त अहसान जतादी रहती हैं नहीं भाई इन्हें कोई नहीं समझा सकता वो हमेशे अपने आपको यह सही समझती हैं देखा जाएगा और बताओ तुम्हारी मुलकात कैसी रही तुम्हें क्या इसमें इतना बुरा मानने वाली क्या बात है यह मेरा जाती मामला है मुझसे जाती सवालात क्यों पूछ रहे हो बुरा मानने की तो कोई बात ही नहीं है क्या मैं अपनी बेटी की माँ से कुछ पूछ नहीं सकता बिल्कुल है बुरा मानने वाली बात और इससे भी बुरी बात यह है कि तुमने मेरे पीछे जासूस लगाए मुझे सब पता है तुमने मुझसे जूट बोला है न येल्दिस क्या तुमने आलिय से शादी नहीं कि तुम्हारा जो दिल में आता है तुम करते हो तो क्या मैं अपनी मनमानी नहीं कर सकती तो फिर तुम चाहती क्या हो मेरा और आलिय का पीछा करना और हमसे जूट बोलना आखिर तुम्हारा मसला क्या है मेरा मसला ये है कि मैं इतनी आसानी से आलिय को नहीं बख्षूंगी क्या है सच है हाँ बिल्कुल क्यूकि उसने एंगन को लेकर मुझ पर इल्जाम लगाया था और मेरी सच्चाई सामने आने पर भी तुमने उस पर यकीन कर लिया और फिर आलिय से शादी कर ली तो बताओ मुझे क्या करना चाहिए तुम्हें इस बात की क्याब में मुबारक बात दू हाँ और तुम्हें क्या चाहिए तुम्हें पता इसमें नुकसान किसका हुआ है दुआन हमारी बेटी हमारी बेटी को दुबारा से एक फैमिली मिलने वाली थी लेकिन सब कुछ बरबाद हो गया एक शक्स की वज़ा से तुम्हारी वज़ा से चलो बेटा चलते हैं हम बाकी का पास्ता घर जाके खाएंगे येल्देस मैं अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ हाँ जानती हूँ तुम अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकते हो लेकिन काश तुमने मेरे लिए भी कुछ किया होता तो क्या बात होती खेर जाने दो तुम ये खिलोने लेकर आजाना इतना ही कर लोगे तो बहुत है चलो मीकी जान हाई सुकून की सांस तो लेंगे घर जाके आजाएं यल्दिस बेटा तुम अभी तक तयार नहीं हुई नहीं अम्मी इस वक्त मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा क्यों क्या हो गया क्यों डरारी हो तुम मुझे डरने वाली कोई बात नहीं अम्मी मैं आज पूरा दिन दुआन के साथ थी इसलिए स्ट्रेस फिल कर रही हूं जरा ठीक कह रही हो लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं बेटा यल्दिस उप बेटी है उसकी अक्सर तुम्हारा सामना उससे होता ही रहेगा बेटा पते जैनब बिलकुल ठीक कहते है अगर मैं कहीं भाग सकती होती तो कब कब भाग जाते हैं यल्दिस जैसा मत कहो सारी मुश्किलों से हम बाहर निकल आएंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा कुछ भी ठीक नहीं होने वाला मैं तो बस अभी इतना कहूंगी कि तुम अभी सोचने समझने की हालत में नहीं हूँ हाँ ऐसा ही है मैं ठीक नहीं हूँ या तो पर ठीक बनने का दिखावा करी हूँ अब इसका क्या मतलब हुआ क्या कह रही है अम्मी मैं कह सकती हूँ मैं तुम्हारी माँ हूँ मैं नीचे तुम्हारे इंतिजार करी हूँ, ठीक है? मैं क्या पहनने वाली थी? ये तो सोचा ही नहीं अभी तक. वा, वा, वा. आपा, आज तो आप क्यामत लग रहे हैं. कौन सी फ्रेंच मुवी का किरदार निभाने वाली हैं, आप बताएंगी मुझे भी ज़रा? वा, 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 पता है न, तुम्हें लाइफ शो हो रहा है आज, कुवर. हम, इंतिकाम तो लेना होता? क्या, कौन सा मामला? तुम लोग दिन बादिन बहुत करीब होते जा रहे हो, तुम्हें क्या लगा मुझे कुछ पता नहीं चलेगा इस पारे में? आपा, जैसा आप सोच रहे हैं, कॉमल हो मेरे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है. तो ऐसा कब होगा कहो? नहीं होगा, कभी नहीं होगा, भूल जाएए इस बात को, उसके दिमाग में ऐसी कोई बात नहीं है. ठीक है, तो ये बताओ कि सारा दिन तुम दोनों क्या खुसर बुसर करते रहते हो? फलसफियाना गुफदुगू करते हैं. वो क्यों? आपा, मेरा मतलब है सितारों के बारे में, टेली पहती, मस्तक्बिल के बाते हैं वगरा वगरा. कूँ है? क्या उसने तुम्हें भी पाकल कर दिया है? क्या उसका इलाज नहीं चल रहा बता? आपा, मैं आपसे कह रहा हूँ ना, वो सिर्फ फलसफियाना गुफदुगू करते हैं, आप क्यों परिशान हो रही हैं? अगर अभी मुझे जाना ना होता और देर ना हो रही होती, तो मैं तुमसे इन सारी फजूल बातों का जवाब ज़रूर लेती. लेकिन यह जो भी कुफदुगू हो रही है, इसे हम कल जारी रखेंगे. पता है न, आज लाइफ आउंगी टीवी पर मैं. अच्छी बात. अच्छा वैसे, दुआन का है? एक बिस्निस टिनर पर गया है, वैसे बहुत अच्छा हो गया. जो मेरे दिल में आएगा, वो मैं कर सकती हूँ आज शाम. बाई बाई. बाई मेरी जान. आई लव यू. अच्छी लग रही हैं बहुत. कितना वक्त गुजर गया हमारी मुलाकात हुए, लेकिन आज भी कल की बात लगती है. हाँ, बच्छबन की दोस्ती अमुमन ऐसी ही होती है. सालों एक दूसे की शकल ना देखो, लेकिन जब साथ हो तो लगता है, जैसे वक्त कोई माईनी ही नहीं रखता. हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है. स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हता के मिलिटरी तक, हमने सारी सिंदगी साथ गुजारी है. हाँ, बिल्कुल. अक्सर हमारी मुलाकात बहरानों के दोरान ही हुई है. ऐसा ही है ना? हाँ, लेकिन इसमें कोई गलत बात नहीं है. हाँ, मुझे याद है. आखरी बार हमारी तुम्हारी मुलाकात तब हुई थी, जब मेरी तलाग हुई थी. शदीद मुश्किल में गरिफतार था. तब तुम मेरे साथ खड़े थे. अगर आज हम साथ हैं, तो इसका मतलब है कि तुम किसी मुश्किल का शिकार हूँ. देखो, तुम उन लोगों में से हो जिससे मैं कभी कुछ नहीं चुपाता। बलके देखा जाये तो, शायद वो वह वाहिद शख्स हो तुम, जिससे दिल की हर बात कर लेता हूँ. शुक्रिया, तो फिर कहो, एक गलती हो गई है मुझसे बहुत बड़ी, अफसोस हो रहा है मुझे. गलती को ठीक भी किया जा सकता है. लगता है, वो मौका हाथ से जा चुका है अब. मौज़स खवतीनों हसरात, आपको Elimination ceremony में खुशाम दीद, और साथ ही हमारी यहाँ जूरी भी मौजूद है. और अब वक्त आ चुका है कि हम अपने Guest Judges को यहाँ आने की दावत दें. तो नाजरीन, अब मैं दावत देती हूँ लोगों के वोटों से बनने वाली trending star Yeldis Y Yeldis को. Hello everyone. खुशाम दीद Yeldis साहिवा. खुशाम दीद. बहुत शुक्रिया तुम्हारा मेरी जान. आज आप यहाँ पर आईए हमारे लिए बहुत खुशी की बात है. बहुत शुक्रिया. मुझे भी यहाँ आकर सच में बहुत खुशी हुई. तो आईए हम आपको आपकी नशिस्तक ले चलते हैं. आँ, इतनी चल्दी. पहले फोटो शूट तो हो जाए मेरा, फिर बैट जाऊंगी. मजाँ कह रही थी. प्लीज बैठिये. कैसी हो दुलनो, वैसे मैं पांच शादियां कर चुकी हूँ, तो सबसे ज्यादा एक्सपीरियन्स है मेरे पास. गुड इवनिंग. गुड इवनिंग. अच्छा तो खावतीनों हजरात, आज हमने अपनी इस तक्रीब में छोटी सी तबदीली की है. और इस तक्रीब में ये पहली बार होने जा रहा है. आज हमारे पास एक नहीं दो दो जजजिस मौजूद हैं. आज तो बहुत मज़ा आने वाला है. तो आप सब की भरपूर तालियों में यहां तश्रीफ लाती हैं. आलिया चले भी यल्दरिम. खुशाम दी दालिया साहिबा. बहुत शुक्रिया. लड़कियों की एक्साइट्मिन कुछ साथा ही बढ़ गई है मुझे देखने के बाद यहां. बहुत अच्छा है कि आप लोगोंने मुझे बुला कर? ये तो हमारी खुशनसीबी है. बैठिये प्लीज. तो नाजरीन ये बात तो साफ है कि आज की शाम बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है. मेरा भी यही ख्याल है. तो जैसा कि आप सब को मालूम है कि हमारी ये आज की तक्रीब किस हवाले से है? शादीगे. खुशामदीद शान्जे. तो आप इस तक्रीब में अपने बारे में कुछ कहना चाहेंगी? मैं शादी शिता हूँ लेकिन मुझे निकभ वाले देनी छोड़ दिया था. है, वाह, वाह. मैं इस बारे में कुछ कहना चाहूँगी. मुझे एन शादी के मौके पर छोड़ा गया है. इसलिए मैं इस मामले में बहुत माहिर हूँ. एक धोका खाए हुए शाखस के हिसाब से तुम्हारी मुस्कुराहट कुछ ज्यादा है. और बहतर होता अगर तुमने काले रंग को तरजी दी होती क्यूंकि तुम इस वक्त गम में हो. तुम्हें गम मनाना चाहिए ना? माफी चाहते हूँ. गम किस के लिए मनाई है? क्यूंकि तुमने सुना नहीं शायद कि निका की टेबल पर इसका शोहर इसे छोड़ कर चला गया था. क्यूंकि उसके बेस्ट फ्रेंड के चाहने वाले पर उसने शुरू से ही नजर रखी हुई थी. तो उसे रोने का कोई हक नहीं है. खेर कुछ भी हो सकता है कौन जानता है? मेरी जान, तुम बहुत प्यारी हो इसलिए अदास मत होना कभी. इसलिए मैं तुम्हें बहुत प्यार से तीन नमबर दूँगी. नाराज नहीं होना. लेकिन मैं इस से मुत्तफिक नहीं हूँ. मुझे कॉंसेप्ट के हिसाब से तुम्हारा ड्रेस और तुम्हारा यूँ दिखना अच्छा लगा. मेरे खयाल से औरत को हर सुरत एहाल में अपने आपको मस्पूर्थ और बावाकार रखना चाहिए. और इसलिए मैं तुम्हें पांच नमबर दोंगी ठीक है ना? बहुत शक्रिया मैडम. इसने ऐसा सिर्फ मुझसे हसद में किया है, बहुत तेज है ये. ठीक है तो फिर आप लोग इने कितने पॉइंट्स देंगे? मेरे जैसे देना पॉइंट्स.